सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन तबाना ना भुलें या फिर अपने माता-पिता का सम्मान ना करते वे घर पे बिल्कुल जैसे कोई नौकर चाकर रहता है उस तरह से अपने माता-पिता को रखते हैं कमी कहां आ जाती है क्या ये संसकारों की कमी होती है आपने पहले तो अपने प्रशन में ही उत्तर दे दिया विश्यस रूपसे इसमें संसकारों की कमी है क्योंकि देखिए हमारे हैं रामायन का प्रचलन था रामायन पढ़ाई जाती थी खुब अच्छी तरीके से घरों में उसका ज्यान पुरी उसमें भरी हुई थी जैसे एक पिता के कहने पर उत्र जो है चोदव वर्स के लिए वनवास के लिए चल से तो यह जो हम लोगों के संसकार थे जो हमारी विद्वता थी जो तरीका था इस से हम मूल से भटक गए हमने अपने बच्चों को इस तरह के स्कूलों में डाला जिसमें संसकार नाम की चीज नहीं है और उनमें जो हम लोगों ने पढ़ाई तो उनकी करा ली लेकिन पिक सुरूप में उनको जीना चाहिए तो उनको केवल हमने सिखाया कि पैसा किस प्रकार से कमाना चाहिए धन कैसे अर जी तो यह पताना हम भूल गए क्योंकि संसकार जब तक हम नहीं देंगे जिस धरातल पर जिस भूमी पर हम रक्ष उगाना चाहते उसकी मिट्टी को हम उर्वरक नहीं बनाया तो आज वह कहते हैं पेड़ बोय बबूल के तो आम कहां से हो ए क्योंकि जब हमने पहले सी उसके धरातल को बिगाड दिया तो वह पच्चा क्या मानेगा और क्या जानेगा क्योंकि उसको सुरुवात सी पहले हमारे हैं गुरुकुल की परंपरा ठी होना चाहिए तो हो भी चला गया और माबापों ने उनको दूर भेज दिया अपने सुविधा के अनुसार अपने पैसे के अनुसार तो अब उसके बाद यदि आप उसन से उपेक्षा रखते हैं कि वह बच्चे आपका कुछ कर देंगे तो यह असंभाव है क्योंकि पहले हम लोगों ने गलती की और जो आपने पहले ही संस्कारों की कमी क्योंकि जब तक हम बच्चे को जीवन नहीं देंगे उसको धरातल की चीजों को नहीं सिखाएंगे आज भी बड़े-बड़े परिवार जो समाज में हैं वो जितने सुखी हैं इतने कोई नहीं है क्योंकि आज दो पिर अब लालच मिले जाते हैं कि किसी तरीके से हम लोगों का लेकिन पहले एक परिवार होता तो यह भी पता नहीं लगता था कि दुख सुक किस तरह से कट गया और एक दूसरे के साथ जीवन का निर्वा हो जाता था सुदर तरीके से जीवन चलता था और एक समाइत ह कर एक भै भी बना रहता था एक डर भी बना रहता था एक खुशी भी होती थी तो वो सब चीजों से संसकार आते थे परंपरागत आते थे लेकिन उन परंपराओं का टूट नहीं आज बलकि देखा जाया तो विदेशी लोग हमारी उस परंपरा को ढूंडने के लिए यहां जाते हैं और वो इस परिवार को देखकर बड़ा खुश होते हैं कि किस प्रकार से लोग जी रहे हैं क्योंकि उनके यहां कि सब्वेता यही है कि बच्चे को उठाया तो गवर्मेंट ने पाल लिया और उसके बावजूद वो ऐसे हो जाते हैं तीस पैस चालिस साल की एज जाता है परिवार ना हो तो इस्ट मित्रों के साथ जाकर बैढ़ जाता है और बात्चेत करने वाले लोग हैं जापान में सबसे बड़ी समस्या बताते हैं बुजूर्गों की है कि उनके पास बात करने के लिए नहीं आत्मत्या तक कर रहे हैं तो यह संसकारों की तो कमी है हैं और हमारे आज भी कथा किवदंतियां कहीं ना कहीं मंदिरों में कहीं ना कहीं कुछ और चीजे तो आज भी संसकार के लिए बहुत सारे साथ उसंत परियास्रत हैं तो संसकारों का ही सारा कारण है